हमारा देश रोड एक्सिनेंट में जो बढ़ता चला जा रहा है भारत सरकार द्वारा जो बनाये गए नए कानून के तहत ड्राइवर्स के ऊपर जो ड्राइविंग जो नेगलेजेंस ड्राइविंग रश ड्राइविंग के ऊपर बनाये गया कानून था उसमें कठोर जरूर दंड था प्रावधान था पनिश्मेंट भी ज्यादा था फाइन भी ज्यादा था लेकिन भारत सरकार का ये संकल्प था कि हम अपने देश को जो दुनिया में रोड एक्षिरेंट में बढ़ता चला जा रहा है रेशियो वो सबसे कम हो कम से कम हो और ये दिखे कि कम हुआ है तो इसके लिए शायद ऐसा था पनिश्मेंट लेकिन अब भारत सरकार ने उस पर पुनर विचार करने के हिसाब से सोचा है कि नए कानून आएंगे नई बात आएगी तो उसमें देखा जाएगा लेकिन हाँ ड्राइवर उसके आर्थिक स्थिति है या जो प्रोफेशनल ड आप उसका इलाज कराएं पहुंचाएं दिलाएं जो भी है उसका पूरा तरह से बताएं तो यह आवश्यक हो जाता है और इसी आधार पर भारत सरकार की संकल्पना यही थी कि देश यो हमारा रोड एक्सिदेंट की संख्या कम हो लोग सुरक्षित रहें जो आज संसात्मथ प्रकर्या को कठोर किया घया था लेकिन दिरोध हुआ अणदोलन हुए प्रदərशन हुए राजनी तो हुए सब कुछ हुआ तो निश्यत तोर पर परिवर्तन संसार का नियम है और बदलाओ होगा और बदलाओ आएगा जब बदलाओ आएगा तो निश्यत और सुधार होगा भारस सरकार देश की जनता के लिए काम कर रही है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वा सबके साथ न्याय की भावना लेक उसमें drivers भी आच्छूते नहीं रहेंगे, कि उनके साथ कोई अन्याय हो और पी कोई आपका के प्रॉफ, प्रभावत होते हैं लेकिन सभी उसीस समाज का हिसा भी है उसी समाज का अंग भी है और उसी समाज आज के दायरे में रहते हैं और उसी आधार पर सब चलते हैं जिस आधार पर यह ऐसा कुछ हो रहा है और इसमें परिवर्तन आएगा तो और सुधार आएगा लोग अपने बातें सुझाओ दें क्या सुझाओ चाहते हैं लेकिन देखना ये भी है कि आगे बढ़ता चला जा रेशियो बढ़ता चला जा रहे दुनिया में नंबर वन की तरह बढ़ा उस पे रुकावट हो रोड एक्सिडेंट कम हो लोगों की जान माल का नुक्सान कम हो क्योंकि जब एक व्यक्ति की किसी की मौत होती एक्सिडेंट होता है तो कई रिस्तों को प्रभावित करता है कई रिस्ते उससे प्रभावित होते हैं उन सब रिस्तों के चोटों पर मरहम लगे उन सब को रहते इसलिए मोटर एक्सिडेंट क्लेम ट्रिबुनल की बात हो इंसुरेंस की बात हो रोड के कानून की बात हो अच्छी रोडें अच्छे यातायात अच्छे सम्मिलें उनके झाल